वेल आलिया भट की डार्लिंग्स फिलाल काफी जादा कमाल कर रही है नेट्फिक्स पर रिलीज हुई है 5th अगस को और तब से लेकर अब तक काफी अच्छा रिस्पॉंस मिला है डेफिनिटली इस मुवी हाज बीन अ सूपर डूपर हिट अब आफ्टर डार्लिंग्स ब्रमासर के रिलीज को लेकर अलिया भट कम्पलेटी तयार है अपने हस्बन अरणबीर कपूर के साथ इस मुवी में दिखाई देंगी 9th of September को ब्रमासर पार्ट वन शिवार रिलीज होनी जा रहा है लेकिन क्या आपको पता है जो अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट करती है आलिया उससे उन्हें कितनी कमाई होती है चलिए आपको बताते है पर social media post कितना कमा रही है आलिया और आज जो भी top actresses में है उनमें आलिया की ranking आखिर कहां आती है आप देख रहे है फीफा फूस में हूँ आपकी host और दोस्त विदांगी करने को बता दे आपको 2012 में W क्या था student of the year के साथ आलिया भटने along with Varun Dhawan and Siddharth Malotra well student of the year को काफी पसंद किया गया और आलिया के performance को भी लेकिन धीरे धीरे उनके acting और जादा improve होती गई and highway के साथ उन्हें और जादा success मिला and definitely जो उनका किरदार था in student of the year उसके comparison में highway काफी different था so लोगों ने उनको glamour के बगेर उनके acting को देखा and that is जब से आलिया और जादा popular होने लग गई and down the line she has been one of the most top actresses and highest paid actresses we have in Bollywood well आपको अगर बताएं के social media post की कमाई तो almost she charges 85 lakh rupees to 1 lakh rupees for instagram post social media पर कहीं पर भी post करना है किसी भी ad की बात करे social media पर upload करने के लिए she charges anywhere between 85 lakhs to 1 crore depending on the product and depending on की कैसा उनका story है या post है या video है या real है and she is one of the youngest in top 10 celebrities और उनकी brand valuation की अगर बात करे तो 68.1 million से लेकर 68.1 million तक उनकी brand evaluation आ रही है यानी almost 540 crore rupees की उनकी brand evaluation है और top 10 actresses में उनका नाम आता है top 10 highest earning celebrities और फिलहाल इंडिया में number one celebrity बन चुकी है अलिया भट क्या कुछ कहना था होगे इस बारे में let me know in the comment section I'll see you guys soon take care